नमस्ते, मेरा नाम vandana saroj है। उम्मीद करती हूँ आने वाला नया साल आप सबके लिए बहुत ही अच्छा रहे। आप सबको नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। Wishing you all a very happy new year. शुरू करती हूँ ये वीडियो, और ये वीडियो है सारी सरकारी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स, साथ में post office की जितनी भी स्कीम्स हैं उनके नए interest rates के बारे में। ये जो interest rates हैं ये एप्लीकेबल हैं 1 जनवरी 2021 से 31 मार्च 2021 तक। तो अगर आप इस बीच में कोई भी सरकारी स्कीम लेते हैं या post office की किसी भी सेविंग स्कीम या इन्वेस्टमेंट स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो यही interest rates एप्लीकेबल होंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर 3 महीने में ये interest rates अपडेट करती है। post office में अगर आपका Savings account है तो इंटरेस्ट रेट है 4% और ये एनुअली कंपाउंड होता है। post office में अगर आप नई फिक्स्ड डिपॉजिट खोलना चाहते हैं तो इंटरेस्ट रेट होगा 1 साल की फिक्स्ड डिपॉजिट का 5.5%, 2 साल की एफडी का 5.5% और अगर 3 साल की एफडी आप खोलना चाहते हैं तो भी इंटरेस्ट रेट सेम है 5.5% और 5 साल की अगर आप एफडी खोलना चाहते हैं तो इंटरेस्ट रेट होगा 6.7%। जब आप एक बार एफडी बुक कर देते हैं तो उसके बाद ये इंटरेस्ट रेट अगर चेंज भी होते हैं, लेकिन आपकी जो एफडी ऑलरेडी बुक हो गई है उस पे इंटरेस्ट रेट चेंज नहीं होते हैं। post office में अगर आप एफडी खोलना चाहते हैं तो उससे पहले ये वीडियो देखें। post office की एफडी के बारे में सारी डिटेल्स, टैक्सेशन, उससे रिलेटेड जितने भी चार्जेस हैं वो सब मैंने इसमें बहुत अच्छे से कवर किए हैं। post office की एफडी के रिटर्न्स अगर आप देखना चाहते हैं तो वो भी मैंने अपने चैनल पे अपडेट किए हैं इस वीडियो में। अगर आप post office में आरडी अकाउंट खोलना चाहते हैं तो रेकरिंग डिपॉजिट का इंटरेस्ट रेट होगा 5.80% और ये क्वार्टरली कंपाउंड होता है। post office की आरडी को लेके मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, उसका टैक्सेशन, उसके रिलेटेड चार्जेस सब कुछ इस वीडियो में आप ध्यान से देख सकते हैं। अगर आप senior citizen saving scheme में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो इंटरेस्ट रेट है 7.40%, ये क्वार्टरली कस्टमर को दे दिया जाता है। आप senior citizen saving scheme के बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं तो वीडियो बना चुकी हूँ, उसको आप देख सकते हैं। अगर आप मंथली इनकम अकाउंट या मंथली इनकम स्कीम जिसको बोलते हैं, जो कि 5 सालों की होती है, उसमें इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो इंटरेस्ट रेट है 6.60% और ये मंथली कस्टमर को दे दिया जाता है। आप post office के मंथली इनकम अकाउंट या मंथली इनकम स्कीम के बारे में समझना चाहते हैं तो आप ये मेरी वीडियो पूरी देखें। अगर आपका पीपीएफ अकाउंट है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट, तो इंटरेस्ट रेट है 7.1% और ये एनुअली कंपाउंड होता है। इस पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ। आप अगर 5 साल के एनएससी में इन्वेस्ट करते हैं, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, तो उस पे वीडियो बना चुकी हूँ, उसको आप देख सकते हैं। इंटरेस्ट रेट है 6.80%, ये एनुअली कंपाउंड होता है लेकिन मैच्योरिटी पे ही मिलता है। किसान विकास पत्र में अगर आप इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो इंटरेस्ट रेट है 6.90% और ये 124 महीने में मैच्योर होता है। तो टोटल टाइम पीरियड होगा मैच्योरिटी का 10 इयर्स 4 मंथ्स। उसके बाद आपका पैसा आपको डबल होके मिलेगा। ये एनुअली कंपाउंड होता है। अगर आपको कुछ भी जानना है किसान विकास पत्र के बारे में, उसकी टैक्सेशन, उसकी मैच्योरिटी, तो आप ये मेरे वीडियो देख सकते हो। हाँ, अगर आपके पास ऑलरेडी है या आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं सुकन्या समृद्धि योजना में अपनी बेटी के लिए, तो इंटरेस्ट रेट है 7.60% पर एनम और ये एनुअली कंपाउंड होता है।
तो सुकन्या समृद्धि योजना क्या है, इसका टैक्सेशन, इसकी मैच्योरिटी, इससे रिलेटेड चार्जेस, सारी चीजें आप इस वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपके पास भी EPF employee provident fund account है तो 2019 से 20 के लिए जो इंटरेस्ट रेट क्रेडिट होने वाला है वो 8.50% है। इंटरेस्ट रेट जैसे ही चेंज होते हैं तो साथ में मैं एक वीडियो भी अपलोड करती हूँ अपने चैनल पे, जहां पे आपको पता चलता है कि एफडी में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं या आरडी में इन्वेस्ट करते हैं post office की, तो उन इंटरेस्ट रेट्स के हिसाब से कितना रिटर्न आपको मिलेगा, वो वीडियो आप देख सकते हैं। आपके बैंक से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉब्लम, उनकी फिक्स्ड डिपॉजिट के नए interest rates, stock market, insurance, mutual funds, post office की सारी स्कीम्स और उनके नए इंटरेस्ट रेट्स और डिफेंस फोर्सेस से जुड़ी हुई ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए वीडियो के नीचे ही सब्सक्राइब लिखा है, आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये बेल आइकन घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके आपने ऑल सेलेक्ट करना है। वीडियो पसंद आई तो यहाँ से वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ यहाँ से शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।